हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Radhe farming चैनल के इस वीडियो में। आ, हम मसरुम के बारे में बात कर रहे हैं और मेरे एक सब्सक्राइबर ने पूछा है कि क्या शेड में, मसरुम शेड में अगर मक्खी और मच्छर हों तो उससे कोई पैदावार में दिक्कत या फिर उनके रहने से और भी कोई दिक्कत हो सकती है या नहीं। तो आज हम इसी बात को लेकर वीडियो में चर्चा करने वाले हैं और भी मसरुम के रिलेटेड बहुत सारी बातें करने वाले हैं। मक्खियों के रहने से और मच्छर के रहने से कोई दिक्कत हो सकती है या नहीं। तो चलिए हम शेड में देख के ही, खुद से देख के ही जान लेते हैं कि इनके रहने से क्या दिक्कत होती है। तो हमारे शेड में अगर मक्खी और मच्छर होंगे तो इससे हमें डेफिनेटली कुछ नुकसान होने वाला है। और हम इस वीडियो में ये भी बताने वाले हैं कि इनको भगाया कैसे जाए और ये भी जानेंगे कि इनसे नुकसान क्या होता है या फिर असर क्या पड़ता है। जैसे कि आप इधर देख सकते हो, इसमें पानी जम गया था और पानी निकालने में थोड़ी देर हो गई और ये पानी जमने के 10 से 15 दिन बाद पानी लिक्विड नहीं रह जाता है, वो थोड़ा ठोस हो जाता है। इसीलिए इसके बाद में 10-15 दिन बाद में जब मेरी नज़र पड़ी तो मैंने इसे काट के निकालना चाहा, पर ये पानी तब तक ठोस हो चुका था और ये निकला नहीं। तो फलस्वरूप हुआ क्या कि इस पर मक्खी और मच्छर आके बैठे और इस पे अंडे दिए और आपको शायद नज़र आ रहा होगा या नहीं आ रहा होगा, इसमें छोटे-छोटे कीड़े दिखाई दे रहे हैं और कीड़े बिल्कुल सफ़ेद रंग के हैं। कुछ बड़े वाले कीड़े हैं तो कुछ छोटे वाले कीड़े हैं, एकदम बारीक सा आपको शायद ही नज़र आ रहा होगा। तो इनसे हमें नुकसान ये होता है कि इसमें कीड़े पड़ जाते हैं जब हमारे शरीर में मच्छर और मक्खियाँ रहती हैं, स्पेशली ब्लैक वाली मक्खियाँ जो रहती हैं, मक्खियों से होता है। तो ये हमारा जो हो, होल होता है जहाँ से मसरुम बाहर आता है, पिनहेड निकलता है, उसी जगह पे बैठती हैं और वहाँ अंडे देती हैं और इनमें कीड़े पड़ जाते हैं, यानी कि इन्फेक्शन फैल जाता है। तो इसका चांस रहता है कि शायद इन कीड़ों की वजह से कोई फंगस, अनवांटेड फंगस जैसे कि हो सकता है कि ग्रीन मोल्ड या फिर रेड मोल्ड जो होता है वो सारी बीमारियाँ आ जाए। और आपकी शेड में अगर एक बार ग्रीन मोल्ड आ गया तो शायद आपको पूरा शेड ही नुकसान हो सकता है, पूरा शेड का नुकसान हो सकता है। यानी कि आप जितने बैग लगाए रहेंगे शायद उन सब में एक बार, किसी भी बैग में एक बार अगर ग्रीन मोल्ड आ जाता है तो पूरे का पूरा शेड आपका जो है नुकसान हो सकता है, ख़त्म हो सकता है। तो ध्यान रखें, इसीलिए अगर मक्खी आकर बैठती है या फिर आपके शेड में खुली हवा है, खुली जगह है जहाँ से कीड़े बाहर से आ सकते हैं या फिर मक्खियाँ आ सकती हैं, तो उन्हें इमीडिएटली बंद कर दें और उनसे यही नुकसान होता है। और ये तो कीड़े मैंने जो दिखाए ये सफ़ेद कलर के थे, साथ साथ में आपको रेड कलर के कीड़े भी दिखने को मिल जाएगा। इसके लिए हम चलिए दूसरे वाले बैग में देखते हैं और उनसे क्या नुकसान होता है वो भी जानते हैं। इस वाले बैग में आपको शायद कुछ लाल कलर का दिख रहा होगा और हाँ ये, और इसमें ये जो लाल कलर का दिख रहा है, इसमें आप बारीकी ध्यान से देखोगे तो लाल कलर के एकदम छोटे-छोटे कीड़े हैं और इन कीड़ों से भी हमें नुकसान होता है। नुकसान ये होता है कि ये मशरूम को ख़राब कर देते हैं। इनसे वही फंगस फैलने वाली बीमारी और मशरूम को जड़ से ही, मतलब जड़ में भी, मशरूम में भी ये चिपक जाते हैं और मशरूम में भी दिखने लगते हैं। और शायद इनसे फंगस भी ग्रीन मोल्ड या फिर रेड मोल्ड जो होता है वो फैल सकता है। तो हमें इनको हटाना कैसे है, ये बड़ा सरल सा उपाय है। हम लेंगे अपना फॉर्मालिन, जिससे कि हम अपने पुआल को या फिर कुट्टी को स्टरलाइज करते हैं, वही वाला फॉर्मेलिन लिया है। और पर लीटर के हिसाब से हमें दो एम एल मिला लेना है। दो एम एल में घोल के हमें इसको स्प्रे करना है। स्प्रे तब करना है, हाँ स्प्रे करते हुए भी आपको सावधानी देनी होगी। जब आप इसमें फल पूरा तोड़ लिए हैं, जब आप कोई भी मशरूम आपके बैग पे नहीं है, तभी इसका स्प्रे करना है। और स्प्रे बिल्कुल मतलब इसके आसपास करना है, इन होल को टारगेट करके ही नहीं करना, यानी कि आपका ये जो स्प्रे है, लिक्विड है, ये अंदर नहीं जाना चाहिए। आप आसपास में या फिर कपड़े लेके उस पानी में भिगा के अगर इसको पोंछ देते हैं तो भी ये अंदर के कीड़े मर सकते हैं इसके असर से। यहाँ बाहर रहेगा अगर वो घोल तो भी अंदर का कीड़ा मर जाएगा, और अगर आप स्प्रे कर देते हैं तो भी बहुत बढ़िया से असर करेगा। और उस घोल का असर मान लो आप एक से डेढ़ घंटे तक रहेगा तो कोई नुकसान भी नहीं होगा। और हालांकि उसका मात्रा जो है एक लीटर पानी में दो एम एल का है, तो वो बहुत हल्का हुआ, कीड़े मारने के लिए एकदम परफेक्ट है और हमें कोई हानि नहीं होगा उससे। तो हाँ, इस बात का ध्यान रखना होगा कि आपके जो है ग्रो बैग पे मशरूम नहीं लगे हों। और अगर वही वाले काले जो मक्खियां हैं अगर आपके शेड में दिख रही हैं तो सेम इसी प्रकार का स्प्रे आप शेड के चारों ओर दीवारों पे या फिर जहाँ जहाँ दिख रही हैं, जहाँ वो बैठ रही हैं, आप चारों तरफ उसको स्प्रे कर दें और वो मक्खियाँ भाग जाएंगी या तो फिर मर जाएंगी। तो दोस्तों आज का ये रहा टॉपिक। और अगर आपके भी कुछ कमेंट है, कुछ क्वेरीज हैं मशरूम को लेकर, खेती को लेकर, आप भी अगर मशरूम करना चाहते हैं या फिर कुछ भी अगर आपके मन में डाउट चल रहा हो, क्वेश्चन चल रहा हो, तो आप बेझिझक नीचे कमेंट कर सकते हैं। मैं कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगा वीडियो के माध्यम से या फिर रिप्लाई करके। हाँ, अगर वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो एक लाइक कर दीजिए और आप अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय राम जी की।